Square root of 64, चौसठ का वर्गमूल कितना होगा? प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से करेंगे 64, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा two. So the factor of 64 is square root two into two into two into two into two into two. यहाँ पर हम देखेंगे कि तीन पेयर बन रहे हैं, एक दो तीन। तो यहाँ से जो फैक्टर बाहर होंगे वो टू इंटू टू इंटू टू, ठीक है। एक पेयर में से एक ही बाहर होगा। सो इनको मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। इस प्रकार से जो वर्गमूल होगा चौसठ का वो कितना होगा, आठ होगा। The square root of 64 is equal to eight. तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।